अपने पति को खोजती हुई एक महिला उत्तर प्रदेश से बिहार के किशनगंज में आती है और किशनगंज में एक दरोगा जब महिला को देखता है तो उसने कहा कि वह उसकी मदद करेगा और उसके पति को ढूंढ कर निकाल देगा। और इसके बाद उस महिला को लेकर वह अपने आवास पर चला गया और वहां पर उसने फोन करके वहां के मुखिया को बुलाया, जिसका नाम मनोज यादव है। तथा इसके बाद दरोगा नीरज कुमार निराला और वहां के मुखिया मनोज यादव ने आठ दिन तक उस महिला को अपने घर में बंधक बनाकर रखा और आठ दिनों तक उसके साथ गलत काम करते रहे। आठ दिन के बाद जब महिला को उस दरोगा ने ट्रेन में बिठाकर वापस उत्तर प्रदेश में भेजने के लिए छोड़ दिया, तब महिला मौका पाकर किशनगंज के एसपी, जिनका नाम इनामुल हक है, उनके पास पहुंच जाती है और वहां पर जाकर वह महिला एसपी साहब से दरोगा के बारे में और उस मुखिया के बारे में पूरी कहानी बताती है। वह महिला एसपी साहब से रोते हुए बताती है कि कैसे वह अपने पति को खोजने आई थी, लेकिन दरोगा नीरज कुमार निराला और मुखिया मनोज यादव ने मिलकर आठ दिन तक उसके साथ घर में बंधक बनाकर गलत कृत्य किया और इसके बाद दरोगा ने ब्लैकमेल करके दो लाख रुपया महिला से उल्टा ले लिया। और सबसे बड़ी बात कि एसपी साहब ने जब डीएसपी रैंक के अफसर से जांच कराई तो पता चला कि यह तमाम चीज उस महिला के साथ वाकई में हुआ है और आरोप सही है। और उसके बाद से मनोज यादव और नीरज कुमार निराला फरार हैं। झकझोर देने वाली यह पूरी कहानी आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले हम अपना परिचय दे देते हैं। अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम एक्सप्लेनर।
हमारा जो प्लेटफॉर्म है वो एक फ्री प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आप आके ऑनलाइन यूनिवर्सिटीज़ को कंपेयर कर सकते हैं, उनमें पढ़ते हुए बच्चों के स्टूडेंट रेटिंग को देखते हुए, रिव्यूज़ को देखते हुए, प्लेसमेंट्स को देखते हुए, फीसेस को देखते हुए। हेलो, मैं रोहित गुप्ता, कॉलेज विद्या का को फाउंडर। आज की तारीख में जो इतनी जॉब्स जा रही हैं, करियर को लेके लोगों में इतने सवाल है, जॉब इनसिक्योरिटी है, हमें अपने आप को रेस में आगे रखने के लिए अपने करियर को और अपनी डिग्रीज को इवेल्युएट टाइम टू टाइम करना बहुत ज़रूरी है। हमें ये देखना बहुत ज़रूरी है कि हमने जो डिग्री करी है क्या वो आज के टाइम पे बराबर है जो मार्केट में चल रहा है। और ये करने के लिए आप अकेले नहीं रहोगे, आपको एक डेडिकेटेड काउंसलर और मदद करेगी जो आप आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आपको एक डिग्री सजेस्ट करेगी। तो मेरी मानिए, चुनो वही जो है सही।
किशनगंज के एसपी के पास जब एक महिला जाती है और अपनी कहानी सुनाती है तो वहां के एसपी तत्काल एक डीएसपी रैंक के अफसर को तैनात करते हैं और इस मामले की जांच का आदेश देते हैं। और जब जांच की रिपोर्ट सामने आती है तब पता चलता है कि वाकई में महिला के साथ ऐसा हुआ है। और इसके बाद किशनगंज का दरोगा नीरज कुमार निराला और वहां के पंचायत का मुखिया मनोज यादव दोनों फरार हो जाते हैं। किशनगंज के एसपी की तरफ से तत्काल एसआईटी का गठन किया जाता है और एसआईटी का गठन किए जाने के बाद से लगातार कई जगहों पर छापेमारी हो रही है। अब कहानी सुनिए।
उत्तर प्रदेश के अंबेडकर नगर जिले से एक महिला अपने पति को खोजते हुए बिहार के किशनगंज में आती है। थाने में जाती है तो एक दरोगा की नजर उस पर पड़ती है। दरोगा कहता है कि हम तुम्हारी मदद करेंगे और मदद की बात को कहकर वह महिला को लेकर अपने आवास पर जाता है। आवास पर जाने के बाद वह कहीं फोन करता है। फोन करता है तो पता चलता है कि उसने मुखिया मनोज यादव को फोन किया है। फोन करके वह मनोज यादव को बुलाता है। वहां पर मुखिया मनोज यादव पहुंचता है और इसके बाद दरोगा और मुखिया दोनों मिलकर महिला के साथ गलत कृत्य करते हैं और आठ दिनों तक लगातार यह सब कुछ होता रहा। महिला कहती है कि जब वह घर में थी तब उससे बर्तन भी धुलवाता था, झाड़ू भी लगवाता था और आठ दिन के बाद ब्लैकमेल करके दो लाख रुपया महिला से उल्टा लिया और इसके बाद उसने उसे ट्रेन में जाकर बिठा दिया और कहा कि यह ट्रेन उत्तर प्रदेश में चली जाएगी। अब वह महिला मौका पाकर वहां से एसपी साहब के पास जाती है। किशनगंज के एसपी कहानी सुनते हैं, महिला उनसे रोते हुए कहानी बताती है और तब एसपी साहब एक डीएसपी रैंक के अधिकारी को कहते हैं कि मामले की तत्काल जांच करो और तत्काल जांच होती है तो पता चलता है कि वाकई में महिला के साथ मनोज यादव और नीरज कुमार निराला ने मिलकर गलत कृत्य किया है और इसके बाद दोनों के दोनों फरार हो जाते हैं। फिलहाल मुखिया को पकड़ने के लिए और उस आरोपी दरोगा को पकड़ने के लिए एसआईटी का गठन हुआ है। तमाम अलग-अलग जगहों पर छापेमारी चल रही है, लेकिन उत्तर प्रदेश के अंबेडकर नगर से एक महिला अपने पति को खोजने आती है और यहाँ पर मुखिया और दरोगा मिलकर आठ दिनों तक उसके साथ गलत काम करते हैं। यह कहानी झकझोर देने वाली है। फिलहाल मामले की जांच में दोषी पाया गया है। अब कार्रवाई के लिए तलाश चल रही है, दोनों फरार हैं। अब आगे क्या कुछ होता है और क्या कुछ जानकारी आती है, यह सब कुछ देखना महत्वपूर्ण होगा। और सबसे आखिरी में एक और चीज बता देते हैं कि वो महिला दलित है, क्योंकि दलित को लेकर बड़ी बातें लिखी जाती हैं, तो ये बताना जरूरी था कि दलित महिला के साथ यह सब कुछ हुआ है। आपकी प्रतिक्रिया क्या है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे जो भी और जानकारी, जो भी और नया अपडेट आएगा, सब कुछ आप तक पहुंचाएंगे। तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।